अब देखिए इस टाइप का कोई सिस्टम होगा अगर C triple bond C तो यहाँ पर geometrical isomerism possible नहीं है यहाँ फिर C triple bond N यहाँ पर भी geometrical isomerism possible नहीं है क्योंकि अगर हम देखें sis और trans जैसे अभी हमने देखा तो यहाँ आप देख सकते हो अभी हमने देखा तो देखें यहाँ पर जैसे यह B और B यह दोनों opposite end पर हैं और यहाँ पर B और B same site पर है तो इनके distance में फरक आ जाता है तो यह जो distance में फरक आ रहा है about the restricted rotation system इसी वज़े से यहाँ पर geometrical isomerism exist करता है वहीं पर अगर हम यहाँ देखें तो यहाँ तो सिर्फ A की group आएंगे हमारे तो इनके बीच का कोई फरक ही नहीं आएगा कोईसा भी आप बना लो और यहाँ पर तो इस side nitrogen के कोई bond भी नहीं रहता है तो यहाँ पर भी मतलब इन दौनों system में C triple bond C में और C triple bond N में geometrical isomerism possible नहीं है या फिर C double bond O इस system में भी geometrical isomerism possible नहीं है क्योंकि यहाँ पर देख सकते हैं आप दो carbon के bond बन सकते हैं लेकिन यहाँ पर तो क्या है सिर्फ loan pair इस वज़े से यहाँ पर कोई भी आप geometrical isomerism observe नहीं करोगे और एक बात आपको याद रखना पड़ेगी कि C double bond C है अगर यहाँ पर तो यह जो same carbon पर दो identical group अगर आ गए तो भी geometrical isomerism इस type के compounds में show नहीं हो सकता है भले ही यहाँ पर कोई different compounds हो क्योंकि अब आपको कोई भी distance में फरक यहाँ पर नहीं मिलेगा So you must remember कि यह जो groups हैं यह different होना चाहिए जिस एक ही carbon पर identical groups नहीं हो सकते अब देखिए अगर C double bond N हो या फिर N double bond N हो तो इसके about geometrical isomerism show हो सकता है कैसे यह देखिए For example यह यहाँ पर अगर मैं कहूं hydrogen है तो यह एक lone pair है यहाँ पर एक hydrogen लेलो यह एक lone pair है वही पर अगर हम इसका एक geometrical isomer बनाएं तो यह hydrogen यहाँ पर यह hydrogen यहाँ पर और यह lone pair यहाँ पर तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि इनके distance different हो गए यहाँ पर H और H आपोजिट साइट पर यहाँ पर H और H सेम साइट पर तो यह दोनों आपस में geometrical isomers कहलाएंगे वही पर C double bond N पर देखोगे तो यहाँ पर भी देखो अगर A और B इस टाइप से कोई groups हैं और nitrogen के साथ मानलो hydrogen है यहाँ पर और lone pair यहाँ पर आगया तो lone pair इसमें A के opposite है B के same side है और अगर ऐसा कभी हो जाए किसी structure में C double bond N B, A और hydrogen यहाँ आजाए और lone pair यहाँ आजाए तो इसमें भी आप देख सकते हो geometrical isomerism show हो सकता है इस टाइप के compounds में So dear students, अगर आप से कोई पूछ ले acetylene, okay acetylene जिसको IUPAC name आप ethine भी बोलते हो C triple bond C H और H आप से पूछ सकते हैं कि यहाँ पर although restricted rotation system है मतलब triple bond को आप इस तरह से rotate नहीं कर सकते हो बट still यहाँ पर geometrical isomerism show नहीं होता है तो यहाँ पर आप से अगर reason पूछ ले, तो correct answer क्या होगा कि यहाँ पर 4 atom 2 hydrogen और 2 carbon यह सभी एक ही line में रहेंगे कैसा भी आप सोच सकते हो और जब सभी एक ही line में रहेंगे तो इनके distance में कोई फरक नहीं आएगा मतलब इनका कोई ऐसा isomer हम नहीं बना सकते हैं जहाँ पर distance में फरक आ जाए जैसे की C double bond C, H, H, C, L, C, L C double bond C, H, H chlorine, chlorine तो यहाँ पर आप देख सकते हो chlorine, chlorine same side पर है यहाँ पर chlorine, chlorine opposite side पर है तो restricted rotation system है और साथ में जो group है sorry, atoms है यहाँ पर तो यह atoms के distance में फरक आ रहा है that's why यह दोनों आपस में geometrical isomerism show करेंगे but acetylene में ऐसा नहीं हो सकता है that's why acetylene cannot show geometrical isomerism तो हम क्या बोल सकते हैं हम बोल सकते हैं कि configurational isomers okay configurational isomers है न which have different spatial distance okay इनके space में, मतलब 3 dimension में spatial distance क्या होगा different होगा okay between atoms या फिर group of atoms चीक है तो यहाँ पर अगर यह condition होगी तो ऐसे configurational isomers will show geometrical isomers या फिर can show geometrical isomerism now dear students एक point काफी important है जो कि आपको याद रखना चाहिए कि cycloalkyns okay cycloalkyns में ऐसे cycloalkyns जिनके पास में क्या होंगे जिनके पास में cycle में या तो 8 या फिर उससे ज़ादा okay मतलब जो ring होगी उसमें ring में carbon कितने होंगे total ring की size कितनी होगी of 8 या फिर more than 8 okay ऐसे जो भी ring होंगे okay वहाँ पर c double bond c के about c double bond c के about क्या हो सकता है geometrical isomerism show हो सकता है okay okay तो देखिए यहाँ पर अगर मैं आपको एक question से समझाओ तो यह होगा cyclohexene और इसी तरह अगर मैं 5 member की cycle बनाओ और यह alken और फिर मैं अगर 8 member की है ना तो a, b और c इन तीनों में से कौन सा cyclohexene है जो की geometrical isomerism show करेगा will exhibit geometrical isomerism तो correct answer क्या होगा this one क्योंकि यहाँ पर 8 या उससे ज़्यादा कार्बन है cyclohexene में अब देखिए cyclohexene में okay cyclohexene जिनको हम short में क्या लिख सकते हैं cyclanes okay तो cyclohexene या फिर cyclanes अगर हमसे इसमें पूछा जाए कि geometrical isomerism का क्या rule होता है तो देखिए cyclohexene में कहाँ पर geometrical isomerism observe हो सकता है जहाँ पर in those ones where ring में क्या होना चाहिए ring में at least two substituents होना चाहिए okay at different positions at different positions okay positions okay है ना जैसे कि अगर मैं आपको ये वाला cycloalkane दूँ okay तो cyclohexene है नहीं तो suppose यहाँ पर methyl दे दिया और यहाँ पर भी methyl दे दिया मैंने है ना तो दो डिफ्रेंट position पर है okay अब इसको कैसे देखोगे दो geometrical isomar तो देखिए एक आपका क्या हो सकता है cis मतलब दौनों ही wedge पर आ जाए है ना ये basic अली क्या है CS3 CS3 है तो ये CS3 CS3 okay मतलब same side पर है तो इसको क्या बोलतो होगे cis और वहीं पर अगर ऐसा हो जाए कि एक wedge पर आ जाए और एक dash पर आ जाए ना तो ये क्या हो जाएगा trans ठीक है तो यहाँ पर आपको समझना होगा कि cyclo-alcanes में बस different positions होना चाहिए ग्रूप यहाँ पर same या different हो सकते हैं यह आपको याद रखना है